नमस्कार दोस्तों, astro amit चैनल में आपका स्वागत है। बढ़ते प्रदूषण और स्ट्रेस से हमारे बालों का बुरा हाल हो जाता है। बाल न सिर्फ झड़ने लगते हैं बल्कि समय से पहले सफ़ेद भी होने लगते हैं। बालों की सही देखभाल के साथ साथ अगर आप उन्हें काला भी बना के रखना चाहते हैं तो सरसों का तेल एक बहुत चमत्कारिक औषधि का काम करता है। सरसों के तेल से आप मसाज शुरू कर दीजिए। तेल का मसाज बालों के लिए बहुत अच्छा माना जाता है और अगर सरसों का तेल मिल जाए तो ये फिर और क्या कहने, वह बहुत औषधि का काम करती है। हफ्ते में अगर आप दो दिन भी सरसों के तेल से अपने बालों की अच्छी तरह मसाज करते हैं और अपने स्कैल्प की अच्छी तरह मसाज करते हैं तो इतना ही काफ़ी रहता है। फिर भी अगर आपके बालों में बहुत बड़ी समस्या आ गई है, बड़ी तकलीफ़ आ रही है, बाल झड़ रहे हैं, बाल समय से पहले ही सफ़ेद होने लग गए हैं, तो उसके लिए आज मैं आपको सरसों के तेल में मेहंदी या जिसे हीना भी कहते हैं उसको मिलाकर लगाने ke fayde बताऊंगा और उसको बनाने की पहले विधि बताता हूं। इसके लिए आप एक कप सरसों का तेल ले लीजिए और करीब तीन चम्मच हीना पाउडर या मेहंदी पाउडर ले लीजिए, या उसकी पत्तियां मिल जाएं तो पत्ती भी ले सकते हैं। सबसे पहले आप गैस पर एक लोहे की कढ़ाई चढ़ाएं और उसमें सरसों का तेल डाल दें। तेल को गर्म होने दें, गैस की आंच को धीमी कर लें और फिर उसमें मेहंदी का पाउडर डाल दें। तेल में उबाल आने तक उसे अच्छे से पकने दें। अगर मेहंदी का पाउडर नहीं है तो मेहंदी की पत्तियां भी अगर हैं तो वो भी बहुत अच्छा काम करती हैं, तो उसे भी तेल में उबाल आने तक उसे पकने दें और लगातार उसमें चम्मच चलाते रहें। जब तेल पूरी तरह से काला हो जाए और मेहंदी उसमें पूरी तरह से घुल जाए तब गैस बंद कर दीजिए। तेल वाली कढ़ाई को करीब एक घंटे के लिए ढक कर रख दीजिए। फिर जब तेल ठंडा हो जाए तब उसे अच्छे से छान कर एक शीशी में भर लीजिए। यह आपके लिए एक चमत्कारिक औषधि तैयार है। इसका आप अपने बालों में उपयोग करिए। इस तेल को आप पूरे एक महीने तक उपयोग कर सकते हैं। इस तेल को आपको हफ्ते में तीन दिन लगाना है, तीन दिन यूज़ करना है। आप रात में यूज़ करिए, रात भर लगे रहने दीजिए, फिर सुबह किसी आयुर्वेदिक शैम्पू से या कम हार्मफुल केमिकल वाले शैम्पू से इसे धो दीजिए। सरसों और मेहंदी के इस तेल को अपने बालों की जड़ में लगाना है। तेल लगाते समय अपने बालों को छोटे-छोटे हिस्सों में बांट लें और उसके बीच-बीच में तेल को अच्छे से रगड़ कर लगाएं और सिर की मसाज करें। इस नुस्खे का आप लगातार उपयोग करते रहें, आपको 20-25 दिन के अंदर ही इसके चमत्कारिक फ़ायदे मिलने लग जाएंगे। धन्यवाद।